तो जैसा मैं कह रहे थी कि एक धुरुविय विश्व की स्थापना हो गई और अब अमरीका को कोई चुनौती नहीं दे सकता था और एक महाशक्ती के रूप में उफर कर और वह सामने आया और कि संयुतराश संग ही नहीं वरन अंतराश्टे मुद्राकोष जैसी वित्तिय संस्थाओं का भी वर्चस्व उसने प्राप्त कर लिया पर्मानो हत्यारों से संबंधित एक चिंता हमारी बढ़ गई क्योंकि सोवियत रूस के विक्टन के बाद रूस यूक्रेन बेलारूस और कजाकिस्तान के हाथों में पर्मानो बटन आ गया तो इसलिए हमें ये पूरे विश्व को ये डर लगा कि क्या ये देश समुचित सुरक्षा कर पाएंगे पर्मानो हत्यारों की ये एक डर हमें आ गया एक और प्रभाव जो सामयवादी गुट के विक्टन के बाद हुआ वे है था लोकतंत्र की सर्व व्यापकता अब को की सामयवाद का अवसान हो गया, पराभव हो गया तो लोकतंत्र ही एक मात्र ऐसा विकल्प दिखने लग गया लोगों को और जो नफस वतंत्र राष्ट्र थे वो अपने देशों में लोकतंत्रिक सरकार स्थापित करने लग गये और केवल चीन और उत्तरी कोरिया ही एक मात्रह से देश रहे गए जहाँ पर सामयवाद था विचारधारा के आधार पर राश्ट्रों का विभाजन जो है अब वो अपरासंगिक हो गया क्योंकि शीतियुत खतम हो गया सामयवादी खेमे का अफसान हो गया तो इसलिए विचारधारा के आधार पर राश्ट्र अपने सरकारों की स्थापना नहीं करते थे और वो अर्थ व्यवस्था को अपना रहे थे और एक दूसरे के निकटा रहे थे चाहे वो विचारधारा में एक हो या नहों, जैसे रूस, अमरीका एक दूसरे के निकटा रहे थे, अमरीका चीन निकटा रहे थे, चाहे उनकी विचारधारा एक नहीं भी थी, तो इस तरीके से मैंने आपको ये सामयवादी गुट के विकटन के प्रभाव बताए हैं, और अगली क्लास में मैं आपको अंतराश्री राजनीती में सामयवादी गुट जो है, उसके क्या प्रभाव पड़े, यानि अन्य देशों पर क्या प्रभाव पड़े, ये मैं कराऊंगी, ओके, सो थैंक यू फॉर टुडे, ड़र टुडेशना डं़ी में मैं मीजय ओता आपको अंतराश्री लायं आपको।